हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एग्जाम बी में। तो हृदय की गहराइयों से आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ एग्जाम बी पे। ओके, ठीक है। तो आज हमारी ग्यारहवीं क्लास है और कल पेपर है आईबी का, ओके, SA का, और emrs का हो चुका है। ओके, emrs का मतलब जीके बहुत हार्ड आई थी यार, मैं क्या बोलूँ। करंट अफेयर भी ऐसी थी, बस 2021 का भी पूछा हुआ है इवन, आप खुद समझ सकते हो 2021 में, 2021 का क्यों पूछ रहे हो यार तुम लोग, मतलब स्टार्ट जो था स्टार वाला वो 2021 का था। चलो ठीक है, हम लोग आज के जो हमारा प्रश्न है ना, उस आज के प्रश्नों में हम लोग ये कोशिश करेंगे कि भाई हम लोग 75 क्वेश्चन जल्दी कर पाए, ठीक है, कल एग्जाम है ना। ओके चलो ठीक है, पहला प्रश्न देखो, उत्तराखंड चीफ मिनिस्टर पुष्कर सिंह धामी, इन्होंने क्या करा है, इनॉग्रेट करा है 10 दिन का उत्तराखंड महोत्सव, ठीक है। तो कौन सी सिटी में करा है? अब उत्तराखंड का है तो लोग बोलेंगे सर देहरादून में कराओ, क्योंकि उत्तराखंड की जो राजधानी है ग-, शीतकालीन वो आपकी क्या है, वो आपकी देहरादून है भाई। ओके, तो सब लोग यही बोलेंगे, बताओ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, अ, भाई भुवनेश्वर किसकी राजधानी है? अगर आप लोग बोलोगे सर वो तो उड़ीसा की है, उड़ीसा किसकी, अ, अहमदाबाद किसकी है, तो आप बोलोगे भाई अहमदाबाद तो नहीं है, गुज-, गांधीनगर है वैसे, लेकिन ये गुजरात में पड़ता है, वैसे तो गांधीनगर है कैपिटल गुजरात की। ओके, लखनऊ किसकी कैपिटल है भाई, तो ये है उत्तर प्रदेश की। तो यहां पर ना लखनऊ में हुआ था ये। ओके, अ, कल है, कल है बस, वैसे तो कल ही है, जितना भी मैंने एडमिट कार्ड देखे, जितने बच्चों ने मुझे एडमिट कार्ड भेजा उसमें कल का ही आ रहा, दो शिफ्ट में है शायद, सुबह एक शाम को है आई थिंक, जहां तक मुझे लगता है। गुड मॉर्निंग कात्यायनी सिन्हा, ठीक है, गुड मॉर्निंग। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका, लखनऊ हो जाएगा, ठीक है, लखनऊ में हुआ था भाई। चलो कोई बात नहीं, अगला क्वेश्चन देखो, ठीक है, which of the following scheme has launch by PM Modi, ठीक है, for the youth of the country on national, national unity day. कब मनाते हैं हम भाई? 31 अक्टूबर को मनाते हैं राष्ट्रीय एकता दिवस। इस 31 अक्टूबर को होती है सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती। ओके, ये चीज आप लोग यहाँ पे ध्यान देना, जयंती होती है। और यहाँ पे 31 अक्टूबर 2019 में इसी दिन क्या हुआ था, जे एंड के में से जे एंड के और लद्दाख को बनाया गया था। ओके, परसों एग्जाम देके आए हैं सर, हाँ बहुत बेकार क्वेश्चन थे, बहुत बेकार, क्या बोलूं मैं, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया आपका उत्तर सही, ये हो गया आपका मेरा युवा भारत। और हम सरदार वल्लभ भाई पटेल को क्या बोलते हैं, बिस्मार्क ऑफ इंडिया। ओके, और हम इनको बोलते हैं iron man of India. Okay, ये दोनों आप लोग याद रखना। यून-, क्या बोलते हैं, statue of unity, statue of unity दुनिया की सबसे लंबी ऊंची प्रतिमा है, 183.5 मीटर। स्टैच्यू ऑफ यूनिटी भी इन्हीं की है, जो कि गुजरात में है, नर्मदा नदी के किनारे है, केवड़िया में। ओके ठीक है, चलो अगला प्रश्न देखो, who has presided over run for unity. एक मैराथन हुई थी run for unity event to commemorate the 148th birth anniversary. जयंती थी किसकी? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। तो यहाँ पर किसने रन फॉर यूनिटी को रिबन दिखाया और भाई उसको क्या करा है, यहाँ पे एक तरीके से, अ, एक रेस को चालू करा है। तो वो कौन थे? हमारे और आप सभी के रक्षा मंत्री जो कि हैं राजनाथ सिंह, उन्होंने यहाँ पर इसका क्या करा था, इनॉग्रेशन करा था। ओके, ये चीजें हैं भाई, एग्जाम में आ सकता है। ओके ओके ठीक है, कल एग्जाम है ना, तो भाई तैयारी कर लो बस। Which company has scored the overall highest score? कौन सी कंपनी ने यहाँ पर हाईएस्ट स्कोर ओवरऑल क्या करा है of 6 out of 10 points in the research firm framework index. ये है इंपॉर्टेंट, R F F I index जो होता है रिसर्च फर्म फ्रेमवर्क, यानी कि कौन सी कंपनी कितना आर एन डी में खर्चा कर रही है। ओके, तो यहाँ पे हो गया आपका R F F I index 2023 for gig, gig worker, gig workers के लिए यहाँ पे आपसे पूछा गया है भाई कौन सी कंपनी का सबसे हाईएस्ट स्कोर रहा है। तो सबसे हाईएस्ट किसका रहा है? ये बिग बास्केट। बिग बास्केट पता है ना आपको, सामान, अ, लाना ले जाना करती है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। फ्लिपकार्ट, अमेजन, उबेर, उबेर क्या है? उबेर <laughs> तो उबर होगा ये, ठीक है। उबर तो एक टैक्सी वाली है, ये है आपकी ऑनलाइन ई कॉमर्स कंपनी, ठीक है। और ये होगी आपकी ऑनलाइन ई कॉमर्स कंपनी। चलो ठीक है, बिग बास्केट है आपकी company. Okay, union minister of state for skill development Rajeev Chandrasekhar has participated in the AI safety summit. Okay, अब एआई का फुल फॉर्म पूछा होता है emrs में, देखो बच्चों वाला सवाल, एआई का फुल फॉर्म पूछा होता है है ना emrs में, देखा होगा आप लोगों ने, मैंने ही डाला था उसका, अ, वो आप वो क्या बोलते हैं सॉल्यूशन, मैंने आंसर की डाल दिया है उसका, देख लेना सब लोग, वैसे देख लिया होगा मुझे पता है। तो एआई का फुल पूछा है भाई, union minister of state, state के मतलब, स्टेट का मतलब है डेप्यूटी है एक तरीके से, ऐसे स्टेट के नहीं होते ये। ओके, तो यहाँ पे ये चीज ध्यान देना। डेवलपमेंट राजीव चंद्रशेखर थे, इन्होंने एआई सेफ्टी समिट में पार्टिसिपेट किया है इन द यूनाइटेड किंगडम। <laughs> यहाँ पे आंसर पहले लिखा हुआ है यार, आंसर पहले लिखा हुआ है, तो ये कहाँ पे है, ये तो अब आपको दिख ही गया, तो यूके ही होगा। ओके, तो यहाँ पे ये नहीं आएगा, इन, इन विच कंट्री होना चाहिए। ओके <laughs> तो इस चीज का कोई दिक्कत नहीं है। यूके, अ, ब-, हाँ यूके है ना, यहाँ पर यूके भी तो लिखा हुआ था, फिर भी देखो आंसर लोगों ने गलत दिया। सऊदी कौन दे रहा है भाई, है सऊदी यहाँ पे लिखा हुआ भी था जबकि, फिर भी सऊदी लिख रहे हो आप। ओके चलो कोई बात नहीं, तो सऊदी में तो क्या हुआ है, ठीक है, आप मुझे बताओ सीओपी 28 कहाँ पे हुआ था अभी रिसेंटली? इंडिया ने साइन नहीं किया। कल सीआरई एम्स में ये क्वेश्चन आ रखा है, कल सीआरई एम्स में क्वेश्चन आ रखा है कि इंडिया ने कोप 28 साइन क्यों नहीं किया। ये चीज आप ध्यान देना, इसीलिए मैं सारे पेपर्स देखता हूं, जितने ही पेपर होते हैं सारे क्वेश्चन पढ़ता हूं, क्योंकि मुझे पता चलता है किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। ओके, तो इससे मेरे को ही फायदा होता है।
ठीक है, who has been nominated to lead the World Health Organization South East Asia region? WHO का साउथ ईस्ट एशिया रीजन जो है उसको लीड करने के लिए किसको नॉमिनेट किया गया है? तो किसको नॉमिनेट किया गया है? साइमा वजीद को। साइमा वजीद को नॉमिनेट किया गया है कि भाई अब ये बन जाएगी डब्ल्यू एच ओ की हेड, जो कि यहाँ पे किस पे काम करती है? वो काम करती है साउथ ईस्ट एशिया रीजन के लिए। साउथ ईस्ट एशिया कौन सा वाला है? मलेशिया, इंडोनेशिया, है ना, वो वाला जो एरिया देख रहे हो वो साउथ ईस्ट एशिया वाला है। चलो अगला देखो, David Willey has recently announced his retirement from international cricket. Okay, यहाँ पे इन्होंने बोला कि मैं आपसे ओडीआई नहीं करूंगा, मतलब नहीं खेलूंगा आपसे क्रिकेट कोई सा भी। Which country does he belong to? तो ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करते हैं भाई? तो ये करते हैं बिलोंग इंग्लैंड से। ओके, और आज इसकी पीडीएफ भाई, पीडीएफ साथ में इसके एक्सप्लेनेशन जो कि दोनों ही इंग्लिश हिंदी से आपको यहाँ पे दिख रहा है इंग्लिश हिंदी, वैसे ही आपको पीडीएफ मिल जाएगा। सिर्फ आपको क्या करना है, SSCBee Telegram channel search भी करोगे तो भी मिल जाएगा, तो यहाँ पे आप लोग कर लेना। ओके, ये चीज आप लोग ध्यान दो। और अगर कोई प्रॉब्लम है, किस चीज की कोई दिक्कत है सर ये चीज है वो, तो याद रखो मेरी टेलीग्राम आईडी है क्या, Vikram Sir आईबी, इसमें बीच में गैप नहीं देना, Vikram Sir आईबी। ओके, बीच में गैप नहीं लिखना है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं। ये मेरी टेलीग्राम आईडी है Vikram Sir आईबी, यहां करोगे तो मेरे को डायरेक्टली मैसेज कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं होगी। ठीक है, ये हो गया आपका सात का ए हो गया। चलो अब आठ देखो, which of the following country will host FIFA World Cup 2034 का फीफा वर्ल्ड कप कौन होस्ट करेगा? फीफा, फीफा वर्ल्ड कप जो हुआ था 2022 का, वो कहां पे हुआ था? सब, अभी तक का सबसे महंगा इवेंट है जो कि कतर में हुआ था। ओके, सिक्स बिलियन डॉलर लगाए गए थे भाई। और कौन जीता है इसको ओवरऑल? तो यहाँ पे आप ध्यान देना, अर्जेंटीना जीता है, जिसमें मेसी को क्या मिला है? गोल्डन बूट मिला है और गोल्डन, गोल्डन बॉल मिली है। गोल्डन बूट किसको मिला है? गोल्डन बॉल, गोल्डन ग्लव्स होता है ना, ये बताओ तीनों। बियोम चंद्रावत, ठीक है, Saudi Arabia first Asian country, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया आपका आंसर? सऊदी अरेबिया पहली, भाई पहली। वैसे तो आप देखोगे यहाँ पे कतर भी तो एशियन कंट्री था पहला, तो एशियन कंट्री भी तो होगा Qatar. Saudi Arabia first Asian country, okay, तो कतर भी तो था। ओके, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है सऊदी अरेबिया को यहाँ पर 2034 का फीफा वर्ल्ड कप कराने का यहाँ पे दिया गया है। ओके ओके, मेसी को रिसेंटली बैलन डी और भी मिला है। बैलन डी और फुटबॉल का सबसे हाईएस्ट अवार्ड है, ठीक है, बैलन डी और, ये याद रखना। ये हो गया आपका। ओके, गोल्डन ग्लव्स तो मार्टिनेज को दिया गया जो कि अर्जेंटीना के वर्ल्ड कप वो कीपर थे। ओके, तो ये चीज आप लोग याद रखना, समझ में आ गया। गोल्डन बूट, गोल्डन बूट और गोल्डन बॉल, गोल्डन बूट और गोल्डन बॉल एक तो एम्बापे को मिला है और एक अर्जेंटीना के जो कैप्टन थे मेसी को मिला है। ओके, अब ये हो गया आठवां। चलो नवा देखो, Who among the following has won the men's Ballon d'Or? ये आगे अगला मैंने आपको बताया था, आठवीं बार इन्होंने लगातार जीता है, तो याद रखना वो किसने जीता है, लियोनेल मेसी ने जीता है। ओके, अब क्रिस्टियानो रोनाल्डो तो आपको पता है पोर्चुगल के हैं, अब ये सऊदी के अल नसीर करके एक वो है, वहां से खेलते हैं। ओके, अब लूका मॉड्रिक भाई मेरा खुद के फेवरेट थे लूका मॉड्रिक, रियल मैड्रिड, जब तक मैं फुटबॉल देखता तब तक तो रियल मैड्रिड में थे, और ये क्रोएशिया थे, इन्हीं के कैप्टनसी में क्रोएशिया फाइनल में पहुंचा था इससे पहले वाले वर्ल्ड कप में जिसमें फ्रांस जीता है। रॉबर्ट लेवेंडोस्की, जब तक मैं फुटबॉल देखता था भाई रॉबर्ट लेवेंडोस्की, तब तक तो ये डॉर्टमुंड में था। ओके, तब तक तो ये डॉर्टमुंड में था। आ, उसके बाद आई थिंक उसमें भी आया ये, क्या बोलते हैं, जर्मनी का क्लब है ना एक, जिसमें हाँ पीएसजी में भी शायद आया था ये, पीएसजी में भी आया था पेरिस सेंट जर्मेनिया में, जिसमें आ, कौन था पहले आप देखोगे नेमार था, तो ये उसमें भी आया था। लियोनेल मेसी तो आपको पता है बार्सिलोना का ही है, तब से आप सभी को पता ही होगा इस चीज का, ठीक है। हाँ लुका मॉड्रिक भाई मेरा ही खुद का, मतलब आप समझ लो रियल मैड्रिड का अगर कोई सबसे ज्यादा सेंटर फॉरवर्ड से जो बॉल बना के देता है फॉरवर्ड विंगर्स को, तो सबसे मेन इंपॉर्टेंट ये व्यक्ति है। एक ये हो गया, पीछे सर्जियो रैमोस हो गया। अब मतलब मैं ज्यादा घुसना नहीं चाहता फुटबॉल में, ओके, तो ये ठीक है। चलो अगला देखो, okay, who has been awarded the best photographer in the 10 year and under category, 10 साल से कम के अंदर में सबसे बेस्ट फोटोग्राफी का award wild photographer of the year competition जो कि लंदन में हुआ था, ये किसने जीता है? मेरी तरफ से मैं इसको 3 स्टार देता हूं भाई इस क्वेश्चन को। ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो विहान तालिया विकास, विहान तालिया विकास, ठीक है, बायर्न म्यूनिख, हाँ बायर्न म्यूनिख, बायर्न म्यूनिख में होगा। जब मैं देखता था तब तक तो उसमें ही था, ठीक है, अब बायर्न म्यूनिख में होगा। Which of the following states does not celebrate its foundation day on 9 November? Does not नहीं होगा, डज, डज सेलिब्रेट होगा, ठीक है। तो कौन सा सेलिब्रेट करता है भाई? डज होगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा? सेलिब्रेट होता है। कब सेलिब्रेट करता है? 9 नवंबर में। तो एक चीज याद रखो, शॉर्टकट होता है C U J, C U J T, okay, C U E T मत कर देना, C U J T. C से छत्तीसगढ़, यू से उत्तराखंड, जे से झारखंड, टी से तेलंगाना। अब J and K and L भी डाल दो इसमें, C U T J, C U J T J K L, ये चीज हो गई यहाँ पे आपके C U J T J K L. Chhattisgarh 1 नवंबर, उत्तराखंड 9 नवंबर, झारखंड 15 नवंबर, ये तीनों ही 2000 में बने हैं। तेलंगाना 2 जून 2014 में बना है। Okay, CUJ, J and K and Ladakh 31 अक्टूबर 2019 में बना है। ये चीज अगर आप शॉर्टकट के हिसाब से याद है तो आपका ये डज नॉट नहीं होगा, डज होगा, ठीक है। डज सेलिब्रेट इस फाउंडेशन डे ऑन, तो ये होगा यहाँ पे आपका उत्तराखंड। ओके, समझ में आ गया, ठीक है भाई। सर थोड़े इंपॉर्टेंट साइंस रिवाइज कर, कर दे, <laughs> साइंस में थोड़ा ज्यादा तेज नहीं हूं मैं, मैं जीके मेरी थोड़ी हिस्ट्री विस्ट्री अच्छी है। वर्ल्ड वेगन डे, शाकाहारी दिवस, ओके, कब सेलिब्रेट करा जाता है? वर्ल्ड वर्ल्ड वेगन डे हम कब सेलिब्रेट करते हैं? विश्व शाकाहारी दिवस हम कब सेलिब्रेट करते हैं भाई? एक नवंबर को सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। The fifteenth India Singapore defence policy dialogue, ये किस देश में हुए, किस राज्य, किस एक तरीके से आप बोल सकते हो किस सिटी में हुए? पंद्रहवा इंडिया सिंगापुर, सिंगापुर की राजधानी सिंगापुर सिटी, ओके, सिंगापुर बहुत सही देश है भाई। तो ये हो गया आपका नई दिल्ली में हुआ भाई, ठीक है। India Singapore defence policy dialogue हो गया आपका कंप्लीट। इंदौर सबसे साफ हवा वाला राज्य, सबसे साफ हवा वाला सिटी, सबसे साफ सिटी भी यही है, लगातार यही जीतते हुए आ रहा है। ओके चलो, which of the following has organized a workshop, अरे ये कहां चले गया भाई, ठीक है। Following organize organize a workshop on India AU, ठीक है, African Union collaboration for better inclusive world in partnership with the ORF in New Delhi में। तो भाई भारत की ए, भारत और एयू की कोलैबोरेशन के लिए एक अच्छी वर्कशॉप का आ, क्या करा गया एक तरीके से यहाँ पे आयोजित की गई। तो ये आपने बताना है भाई ये कहाँ पे की गई थी। मैं अभी आप लोग के ऑप्शंस देख रहा हूँ। 2017 से ओनली इंदौर, बहुत बढ़िया भाई, ठीक है। I like only chicken kebab, chicken kebab ये कैसा ऑप्शन है? अच्छा ठीक है, तुम वेगन डे वाला बोल रहे हो, ओके कोई बात नहीं, ठीक है। नीति आयोग, नीति आयोग ने किया था। नीति आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1 जनवरी 2015 में। ओके, नीति आयोग के जो पहले वाइस चेयरमैन थे, क्योंकि चेयरमैन तो हमेशा सीईओ, वो भारत के पीएम होते, तो ये थे अरविंद पनगड़िया। पहले सीईओ कौन थी इसकी? सिंधुश्री खुल्लर थी। अभी वर्तमान में, वर्तमान की बात कर रहा हूं तो डेप्यूटी चेयरमैन कौन है इसके? तो यहाँ पे आप याद रखना, उनको बोल देना आप सुमन बेरी। और अगर आपसे वर्तमान के सीईओ पूछ लिया जाए तो बी वी आर सुब्रमण्यम। ओके ठीक है।
चलो अगला देखो, which of the following will launch one nation one registration platform doctors के लिए, ताकि डॉक्टर्स अपनी डिग्रियां, अपने जो भी चीजें वो यहाँ पर देख पाए, हम लोग देख पाए कि डॉक्टर ये सही तो नहीं है, फर्जी डॉक्टर तो नहीं है कहीं है, ठीक है। Sir important government scheme revise करवाओ। इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम में अभी मैंने एक साल की इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम की पीडीएफ बना दी है, पूरे साल जो इंपॉर्टेंट स्कीम चली थी ना सारी की पीडीएफ बना दी है। ओके, आ, कल या परसों तक आपका पेपर तब तक तो हो जाएगा। तो ये ACIO के लिए था बेसिकली, तो मैं वो करवा दूंगा। Okay, which of the following will launch one nation, तो कौन, किसने लॉन्च किया है भाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो नेशनल मेडिकल कमीशन एनएमसी ने इसको लॉन्च किया है ताकि डॉक्टर का यहाँ पे रजिस्ट्रेशन हो पाए, हम चेक कर पाए डॉक्टर ठीक है कि नहीं है भाई। Okay, Aligarh Muslim university AMU, पता ही होगा ना आपको, इन्होंने लॉन्च की अपनी खुद की ओन सैटेलाइट। अब याद रखना ये सैटेलाइट वैसे सैटेलाइट नहीं होती कि भाई अपनी सैटेलाइट उठा के भेज दी, इसे हम ना क्यूब सैट बोलते हैं। क्यूब सैट का मतलब छोटा सैटेलाइट होता है, कई बार ये वर्क करता है, कई बार वर्क नहीं करता है, छोटा मोटा होता है, ज्यादा इसमें वैसे समझने की जरूरत नहीं है, बहुत छोटा सैटेलाइट होता है ये। तो यहां पर आपने बताना है कि इन्होंने अपने फाउंडर के नाम पे एक क्यूब सैट बनाया है जो कि स्पेस में जाएगा, अभी गया नहीं, अगले छह महीने में जाएगा, ठीक है। Who was the founder of AMU? Aligarh Muslim University, अ, क्या हो गया आपका, मोहम्मडन एंग्लो मुस्लिम यूनिवर्सिटी, आपको पता है ना, मोहम्मडन करके इन्होंने स्थापित किया था। तो वो कौन थे ये सबको पता है, कौन थे यहाँ पर, सैयद, सर सैयद अहमद खान। ओके, इन्होंने ही बोला था कि हिंदू और मुस्लिम एक अच्छी दुल्हन, मतलब एक दुल्हन की दो सुंदर आंखें हैं। ये बहुत ज्यादा भारत को, भारत में हिंदू मुस्लिम को एक करने की बात करते थे, लेकिन अभी तो सारे नेता ऐसे हैं जो हिंदू मुस्लिम के नाम पर ही वोट लेते हुए मिलेंगे आपको। ओके चलो ठीक है। Defence minister Rajnath Singh has inaugurated the three day India manufacturing show. Bharat जो डिफेंस मिनिस्टर है राजनाथ सिंह, उन्होंने यहाँ पर इंडिया मैन्युफैक्चरिंग शो को स्टार्ट किया है। कौन से सिटी में स्टार्ट किया है, क्या है कमेंट आप लोगों के? सैयद अहमद खान, बिल्कुल ठीक है भाई। ओके तो बताओ मुझे, तो यह है आपका बेंगलुरु। ओके, इसको बेंगलुरु में स्टार्ट किया गया है। चलो जल्दी जल्दी आगे बढ़ो, हमें 75 क्वेश्चन करने हैं। Who has inaugurated the second edition of mega food event? Second edition था वर्ल्ड फूड इंडिया 2023। भारत मंडपम कब था? जी ट्वेंटी में था। और तो ये वर्ल्ड फूड इंडिया 2023 का सेकंड इवेंट जो था भारत मंडपम में न्यू दिल्ली में, किसने इसकी उद्घाटन किया, किसने इसकी शुरुआत करी? तो ये कौन थे? भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी। ओके, मेलोडी नहीं बोलना बस, ठीक है।
Okay, who has recently inaugurated the State Bank of India branch in Trincomalee Sri Lanka? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस क्वेश्चन को मैं भाई तीन स्टार देना चाहूँगा। अब श्रीलंका, ओके, श्रीलंका में त्रिंकोमाले जो एक जगह है, यहाँ पर एसबीआई की ब्रांच खुलेगी भाई स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 1921 में बना था as a imperial bank of India. Okay, ये चीज आप लोग यहाँ पे ध्यान देना। इसके बाद 1955 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बनाया गया और इसके पहले चेयरमैन कौन रखे गए? जॉन मथाई रखे गए। ओके, और इसकी पहली जो महिला जो इसकी चेयरमैन है वो अभी बनी थी, मतलब दस, दस साल पहले तक की बात होगी। तो ये अरुंधति भट्टाचार्य अभी वर्तमान में कौन है? तो राजेश खैरा है कि नहीं है बताओ, इसके चेयरमैन निर्मला सीतारमन। ठीक है, तो बहुत बढ़िया, भारत की फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने इसकी क्या करी थी, इसका उद्घाटन किया था त्रिंकोमाले में। Who has been named the winner of British Academy Book Prize for Global Cultural Understanding? Okay, तो यहाँ पे किसने ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज जीता है? ओके, तो ये जीता है नंदनी दास ने। ओके, तो ये हो गया आपका यहाँ पे नंदनी दास, नंदनी दास ने ये जीता है। दिनेश खैरा, हाँ राजेश नहीं है, दिनेश खैरा, बहुत बढ़िया, राजेश नहीं है, दिनेश खैरा है। ओके चलो ठीक है, अब देखो यहाँ पे Zahid Hussain has secured, Zahid Hussain has secured the silver medal at the prestigious Asian Championship 2023। इन्होंने यहाँ पर सिल्वर मेडल जीता है, कहां पर? एशियन चैंपियनशिप 2023 में। तो यहां पर ये कौन से खेल से संबंध रखती हैं, ये कौन से कंट्री से होगा ना, she is related to which sport, country होना चाहिए था यहाँ पे। ठीक है, तो ये कौन सी कंट्री से रिलेट करती है भाई? <laughs> यहाँ पे, अ, साउथ कोरिया लिखा हुआ है। Zahid Hussain secure the silver medal at prestigious Asian Championship. ठीक है, इसको छोड़ो अभी, पता नहीं क्या करा हुआ है आज। चलो ठीक है, यहाँ पे देखो आप, जस्ट वेट, हाँ इसको मैं मिला लूं। ओके चलो हो गया। Legendary cricketer Sachin Tendulkar has unveiled his life size statue. हाँ, अब जो सचिन तेंदुलकर है ना, अब जो ये सचिन तेंदुलकर हैं, ठीक है, हाँ ये भारत से ही हैं। कुछ क्वेश्चन और था कि वो कौन से स्पोर्ट से होंगी, वो आया था क्वेश्चन, ये नहीं था ऑप्शन उस वो जो वाला था ना, वो ऑप्शन स्पोर्ट्स से था, वहां पे कंट्री लिखी हुई थी, <laughs> वैसे इंडिया से ही है। लेजेंडरी क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर का जो स्टैचू है वानखेड़े स्टेडियम में लगाया गया है। तो यहाँ पर जहां पे इन्होंने 2011 का आईसीसी वर्ल्ड कप जीता था, ठीक है, तो ये जो स्टैचू है किसने बनाया है, बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति हैं भाई। ओके, तो प्रमोद कांबले ने ये बनाया है, प्रमोद कांबले ने। अब ये रामजी वी सुतर कौन है, याद रखना, इन्होंने बनाया है स्टैचू ऑफ यूनिटी, ये आता था एग्जाम में।
और स्टैचू ऑफ इक्वालिटी जो कि अमेरिका के मैरीलैंड में स्थापित की गई बी आर अंबेडकर की प्रतिमा है, उसको भी, उसको भी इन्होंने ही बनाया है। ये आ सकता है अभी क्वेश्चन, ठीक है। अब यहाँ पे आया which of the following will host the building state level innovation ecosystem workshop in IIM Bangalore में। Building state level innovation ecosystem की जो ये है इन्होंने किसने स्टार्ट करी है, तो ये नीति आयोग ने करा है भाई। किसने करा है workshop at IIM Bangalore building state level innovation ecosystem, तो किसने करा है, नीति आयोग ने करा है। आरबीआई के बारे में आपको मैं बहुत पहले सब कुछ बता चुका हूं। चलो अब देखो अगला क्वेश्चन, इन नवंबर 2023 which ministry organize the two day conclave with the theme of integrating sustainability and business strategy for the chemical industry के लिए एक business strategy, okay, addressing challenges and opportunities, कौन कौन से चैलेंजेस हैं और यहाँ पर कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज मिल सकती है। तो यहाँ पर इसको किसने इनॉग्रेट, किसने ऑर्गेनाइज करवाया ये, तो कौन ऑर्गेनाइज करवाया ये, मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल ही करवाएगा ना, केमिकल इंडस्ट्री के बारे में है तो। India and which country has relaunch economic and technology cooperation agreement, जिसे हम बोलते हैं एटका, ठीक है। तो कौन सी इंडिया और कौन सी कंट्री ने दोबारा से लॉन्च किया है एटका, एटका नेगोशिएशन, तो कौन सी कंट्री ने किया है भाई, ये इंडिया और श्रीलंका ने। इंडिया ने श्रीलंका को अभी रिसेंटली एक बिलियन लाइन ऑफ क्रेडिट भी दिया। लाइन ऑफ क्रेडिट का मतलब क्या होता है, ऐसा पैसा जिसपे बहुत कम इंटरेस्ट दिया जाता है, ओके, समझ में आ गया, ये चीज आप ध्यान देना। यहाँ पर एटका किस चीज का है, ये है इंडिया और श्रीलंका का, ठीक है। India has signed a memorandum of understanding with which country to strengthen existing educational cooperation between the two countries. तो यहाँ पर आपने बताना है कि India, uh, India has signed a MOU with which country to strengthen existing educational cooperation. तो यहाँ पर आपने देखना है कि भाई इंडिया और कौन सी कंट्री ने यहाँ पे साइन किया था एक एमओयू जिसमें इन्होंने अपने एजुकेशनल कोऑपरेशन दो कंट्रीज के बीच में इसको और ज्यादा मजबूत करने के लिए बात कही है। तो यूनाइटेड अरब अमीरात के साथ भारत ने अपने एजुकेशनल जो कोऑपरेशन थे इसको एग्जिस्टिंग क्या करने के लिए करा है कि हम इसको और आगे बढ़ाएँगे। चलिए अगला है, which country has recently announce visa free entry for Indians to boost tourism from tenth November 2013 to 10 मई 2024। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मुझे लगता है आएगा 3 स्टार कि यहाँ पर भाई किस कंट्री ने बोला है कि वीजा फ्री एंट्री है इंडियंस के लिए, ताकि वो आए और यहाँ पे हमको हमारे टूरिज्म पे बढ़ावा मिले। तो वो कौन सी कंट्री है भाई, सबको पता होना चाहिए, बता दो सबको, ये है थाईलैंड। ओके, थाईलैंड की करेंसी क्या है, बाट। ओके, और ये भी काफी मतलब ज्यादा महँगी भी नहीं, 17-18 में है, जाना है किसी को तो चले जाओ, ठीक है।
चलो, who has been appointed as CEO and MD of Tata Power Renewable Energy Limited? Tata Power Renewable Energy Limited के यहाँ पर सीईओ एंड मैनेजिंग डायरेक्टर किसको बनाए? दीपेश नंदा को बनाया गया है। Who has been chosen for the Kerala Jyoti Award? ये है इंपॉर्टेंट, ये है इंपॉर्टेंट भाई, केरला ज्योति अवार्ड 2023 जिसे केरला गवर्नमेंट देती है, किसको मिला है ये? तो ये किसको मिला है? टी पद्मनाभन, टी पद्मनाभन को ये मिला है। ओके, टी पद्मनाभन। चलो, in November 2023 which city has been declare the winner of US national gatka? अब ये गतका आ गया यहाँ पे, ठीक है। Gatka is a martial art, gatka is the martial art which belongs to Punjab. अब यहां पे ना मैं आपको एक और चीज बताता हूं, कलारी पटियू, ठीक है, कलारी पटियू कहां का है? मलखंब, ठीक है, मलखंब, यही बता देना आप, कलारी पटियू कहां का है। और कौन कौन सा होता है मार्शल आर्ट? मार्शल आर्ट बहुत सारे हैं, ठीक है, जी जित्सु भी का कुछ, जी जित्सु तो नहीं है, कुछ और भी था, एक साउथ, अ, नॉर्थ ईस्ट का था, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आता है, एक डंडे से भी होता है, ठीक है, एक ब-, डंडे से भी होता है। तो कलारी पट्टियू कहाँ का है? केरला का है या तमिलनाडु का है या कर्नाटक का है? ओके, तो ये बताना। मलखम तो मध्य प्रदेश का है, सबको पता होना चाहिए। ये तो वैसे मार्शल आर्ट नहीं है, लेकिन एक तरीके से ये खंबे में चढ़कर एक कुछ तरीके की परफॉर्मेंस दी जाती है। कलारी पट्टियू केरला का है, बहुत बढ़िया, Kalaripayattu is of Kerala. Okay okay, चलो ठीक है। तो यहां पर 30 वाले का आंसर क्या हो गया? न्यूयॉर्क इसका आंसर हो गया, ठीक है, मलखम एमपी, बहुत बढ़िया। चलो, who has been, who has become India's highest wicket taker in ODI? अभी नवंबर का है, ये नवंबर के Current Affairs है, ठीक है, पिछले महीने के। तो ओडीआई में सबसे ज्यादा विकेट की विकेट टेकर कौन बन चुके हैं भाई? तो मोहम्मद शमी बन चुके हैं ओडीआई में सबसे ज्यादा, अ, वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा विकेट टेकर, सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले। ओके, आई थिंक इसमें कोई प्रॉब्लम तो होगी नहीं किसी को। Who ha-, who has won the gold medal in the men's 50 meter rifle three third position individual event at the Asian Shooting Championship? अब आजकल ना शूटिंग वाले, आर्चरी वाले ही क्वेश्चन आ रहे हैं आजकल, ठीक है, आजकल, अ, फुटबॉल और हॉकी वॉकी से कुछ नहीं आता। ओके, तो यहाँ पे किसने जीता है गोल्ड मेडल मेंस 50 मीटर राइफल में? Third position, three position men's 50 rifle three position individual event at the Asian Shooting Championship in Changwon, ठीक है, राइफल इंडिविजुअल इवेंट, ठीक है। तो 32 का आंसर क्या हो जाएगा भाई? तो यहां पर ऐश्वर्या प्रताप सिंह तोमर, ठीक है। और क्या ये राजवर्धन सिंह तोमर के हैं, राज्यवर्धन सिंह राठौर नहीं, ऐश्वर्या बहुत बढ़िया, आदित्य नारायण मलिक ने डी बोला है, बहुत बढ़िया, ओके डी हो गया, Aishwarya Pratap. International day for biosphere reserve, biosphere का मतलब क्या होता है भाई? आपके आसपास का जो एटमॉस्फेयर है जहां पे आप रहते हो और आपके साथ साथ जानवर भी रहते हैं और प्लांट्स भी रहते हैं, that is completely called the biosphere is celebrated every year on which day? तो ये हर दिन कब होता है ये बायोस्फीयर डे? बताओ 33 का आंसर क्या है? ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे थर्ड नवंबर हो जाएगा ना, ठीक है, ये हो जाएगा आपका third November is the right answer. Okay, third November, किसी ने आंसर नहीं दिया, ठीक है कोई बात नहीं। तो international day for biosphere reserve. अब ना आप ध्यान देना, मैं आपको यहाँ पे ज्योग्राफी थोड़ी बता देता हूँ। ये होगी आपकी लिथोस्फीयर, जहां पे भाई बिल्डिंग है, जहां पे कार है, जहां पे इंसान है, ओके, ये होगी आपकी लिथोस्फीयर, जमीन की ऊपर वाली परत। इसके ऊपर 18 किलोमीटर, 8 से लेकर 18 किलोमीटर तक आपको मिलेगी ट्रोपोस्फीयर, जिसे हम बोलते हैं क्षोभ मंडल, जहां पे वर्षा, तूफान, बादल आपको मिलेंगे। इसके ऊपर 18 से 50 किलोमीटर तक आपको मिलेगा स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल। यहाँ पे तापमान, यहाँ पे तापमान बिल्कुल बराबर रहता है, इसलिए यहाँ पर एरोप्लेन जो है, वायुयान जो है वो उड़ते हैं, एरोप्लेन जो है वो उड़ाए जाते हैं। और इसी में आप देखना 35 से 50 किलोमीटर के बीच में आपको ओजोन लेयर मिलेगी। ओजोन यानी कि ओ थ्री ओजोन लेयर आपको यहां पर मिलेगी। ओके, ये चीज कंप्लीट हो गई। अब ये आपको बाद में बताऊंगा भाई मैं, ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, मीजोस्फीयर, आइनोस्फीयर, फिर एक्सोस्फीयर। ओके, अब एक्सोस्फीयर तो 10,000 के ऊपर होती है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया हिमानी जी, हिमानी जी सदैव सत्य कहती हैं। Central board of secondary education यानी कि सीबीएसई की बात कर रहे हैं यहाँ पे, will open its new regional administrative office. इन्होंने अपना एक नया एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस किस देश में खोला है तो ये बताओगे। तो ये भी भाई यूएई में बहुत कर रहा है आजकल इंडिया, मतलब यूएई में इंडिया इतना वो कुछ कर दे रहा है कि मुझे लग रहा है इंडिया यूएई वालों को इंडिया में पढ़ाने लग जाए कहीं, क्योंकि उनको पढ़ाई तो पता नहीं है, पैसे उनके पास बहुत है। Vibrant Gujarat international road show, ठीक है, ये कौन सी सिटी में हुआ भाई? अब ये सब मत बोलना सर गुजरात की सिटी में ही हुआ, तो ये भाई यूएई की राजधानी दुबई में हुआ। सब कुछ आजकल यूएई में हो रहा है भाई, इसलिए मुझे लगता है कि शादी भी लोग दुबई में ना करने लग जाए अब जाके। Which state government has launch doctor Puneet Rajkumar Hriday Jyoti Yojana? Doctor Puneet Rajkumar, okay, Hriday Jyoti Yojana to treat people suffering from sudden heat, okay, sudden heart attack and cardiac issue. Okay, तो यहां पर आप लोग मुझे बताना, मैं आपका आशीर्वाद दे दो सर, मेरा आशीर्वाद सदैव तुम पर बना रहेगा, ठीक है, तथास्तु। अरे मेरा आशीर्वाद लेके क्या करोगे तुम? ओके, बस पढ़ाई करो, पढ़ाई का आशीर्वाद तुम पे होना चाहिए, बाकी तो किसी आशीर्वाद की जरूरत नहीं है। तो ये कर्नाटका हो गया, ठीक है, कर्नाटक हो गया भाई। 36 वाले का आंसर क्या हो गया? कर्नाटक ने शुरू करी है डॉक्टर पुनीत राजकुमार हृदय ज्योति योजना। Which word has been named the Collins, Collins world of the year 2023? तो यहां पर ध्यान दो इस चीज का क्या हो गया, ये ऐसे वर्ड्स हैं सारे जो कि एग्जाम में आते हैं, तो इन्होंने इस बार लिया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई को जोड़ा है भाई। Okay, word of the year Collins dictionary में। Prime Minister Narendra Modi has been re-elected as the chairman of which of the following temple trust? ठीक है, टेम्पल का भी एक ट्रस्ट होता है, तो किसके दोबारा से री इलेक्ट हुए हैं चेयरमैन के रूप में? ओके, तो ये बताओ, तो ये हुए हैं सोमनाथ ट्रस्ट, सोमनाथ मंदिर है ना, ये वही सोमनाथ मंदिर है जिसको मोहम्मद गजनवी ने दस छब्बीस आता है कहीं जगह, कई जगह अट्ठाईस भी आता है, कहीं जगह सत्ताईस भी आता है, तो दस छब्बीस में लूटा था। ओके, ये चीज आप लोग यहाँ पे ध्यान देना, मोहम्मद गजनवी ने ये सोमनाथ का मंदिर वही है, बाद में जाकर इसको रिबिल्ड कराया गया। ओके, अब ये कहाँ है? ये गुजरात में है, ये भी चीज आप लोग ध्यान देना। अड़तीसवां हो गया, ठीक है, थर्टी नाइन। चलो अब प्रवीण मधुकर पवार को अपॉइंट करा गया है ज्वाइंट डायरेक्टर, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन का किया गया है? देखो आईबी के चीफ कौन है? तपन डेका, आईपीएस है भाई। ओके, सीबीआई के कौन बने हैं, रिसेंटली बने हैं, तो ये है प्रवीण सूद, ठीक है। और एनआईए, एनआईए का बताओ मुझे, रॉ के कौन है? सिन्हा करके हैं कोई, रॉ के भी अभी बने हैं, आई थिंक सिन्हा करके हैं कोई। तो थर्टी नाइन का क्या हो गया? ठीक है सर, सिलेक्शन हो गया तो आपको मिलने आऊंगा सर। अरे हाँ बिल्कुल, आप मिलने आएंगे तो हम आपका जरूर स्वागत करेंगे। ओके चल ठीक है। प्रवीण कर, प्रवीण स्पूद, स्पूद कौन लिख रहा है भाई? प्रवीण सूद है वो, ठीक है, प्रवीण सूद तो हो गया ना। ओके, यहाँ पे ज्वाइंट डायरेक्टर बने हैं भाई, ज्वाइंट डायरेक्टर भी बनते रहते हैं, तो ये भी ज्वाइंट डायरेक्टर बने हैं। वैसे डायरेक्टर तो एक ही होता है, डायरेक्टर तो प्रवीण सूद ही है, ज्वाइंट डायरेक्टर बने हैं प्रवीण मधुकर पवार, ये सीबीआई के ही बने हैं, ठीक है। रवि सिन्हा तो ठीक है, रवि सिन्हा तो रॉ के हैं, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के हैं। एनआईए का पता है किसी को? रवि सिन्हा रॉ, ठीक है, एनआईए का बताओ। चलो कोई बात नहीं, तब तक अगला देखो। Rohit Rishi has been appointed as the ED, executive director of which of the following bank. एक बैंक के दो तीन ईडी हो सकते हैं अगर वो बैंक लाना चाहे तो। ओके, एक बैंक के दो तीन ईडी हो सकते हैं, अलग-अलग डिपार्टमेंट के होते हैं, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होते हैं। तो ये बैंक ऑफ महाराष्ट्र के हैं, बैंक ऑफ महाराष्ट्र के ईडी बनाए गए हैं। Which of the following has won the Mahatma award 2023 for sustainable and impactful contribution to corporate social responsibility. CSR होती है ना कि भाई किसी एक कंपनी की अपने समाज के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो यहाँ पे किसने जीता है महात्मा अवार्ड 2023, और ये किस पे मिलता है? सीएसआर पे मिलता है। तो ये चीज आप लोग ध्यान देना, ये है यूएसटी कंपनी ने ये जीता है भाई ये award. The minute minute Minuteman three missile, okay, the Minuteman three missile, इसको देखा गया न्यूज में, तो ये किस कंट्री से बिलोंग करती है? Minuteman three missile, Minuteman three missile, तो ये यूएसए की है। ओके, यूएसए की है, ये चीज आप लोग ध्यान देना। अभी बहुत सारी कंट्री अपने अपने मिसाइल को लॉन्च कर रही है, अपने अपने मिसाइल को बहुत सारी कंट्री जो है वो लॉन्च कर रही है। ब्रह्मोस भारत की है, सबको पता है, ठीक है। अभी रिसेंटली चाइना ने एक मिसाइल को टेस्ट किया है, रशिया ने करा है, ठीक है, ये भी आप लोग याद रखना, ये आते हैं एग्जाम में, ठीक है। आरपीएफ के मनोज यादव अभी अभी बनाए गए हैं, ठीक है, तो ये तो यूएसए की है। ओके, अब मुझे बताना, एक हेरॉन नामक यूएवी हमने, ये क्या है? अनमैन्ड एरियल व्हीकल, ड्रोन जिसे हम बोलते हैं, तो ये हमने किस देश से लिया है हेरॉन? ओके, ये मैंने देख भी लिया है इसलिए पूछ रहा हूं आप लोगों को। Which of the following city is hosting the Indian Navy sailing championship? कौन सी सिटी? अब कोस्टल सिटी होगा ना जयपुर, मतलब इसमें जयपुर का आंसर कैसे हो सकता है? आप खुद सोचो, किस बेवकूफ ने यहाँ पे ऑप्शन जयपुर देखकर भी अगर जयपुर सोच रहा होगा कि जयपुर में तो नहीं होगा, भाई जयपुर में पानी कहाँ से है भाई, जयपुर में तो पानी ही नहीं है ना। ओके, अहमदाबाद में नदी में थोड़ा ना करवा देगा कोई, नदी में कैसे करवा देगा, नदी में तो हो नहीं सकता ना सेलिंग। सेलिंग का मतलब ही है भाई लंबा होना चाहिए, एक क्षेत्र ऐसा होना चाहिए जहां पे सेलिंग का मतलब हवा का उपयोग भी होना है उसमें। ओके, हाँ, इजराइल हेरॉन का इजराइल है, ठीक है, तो भाई ये मुंबई है। ओके, हैदराबाद कौन टिक लगा सकता है, मतलब ये कितने बेवकूफ भरे ऑप्शन थे, मैंने जानबूझ के डाले हैं। ओके, ये चीज आप लोग यहाँ पे ध्यान देना। ये है भाई जयपुर में, हैदराबाद में, अहमदाबाद में। अब अहमदाबाद में क्या साबरमती नदी में करवाया कोई सेलिंग? नहीं हो सकता ना। ओके, तो कैसे होगा? डी है आंसर मुंबई। मुंबई एक सिटी थोड़ा ना है, एक कोस्टल सिटी है, उसके बाद तो समुद्र है ना, लेकिन वो समुद्र भी तो मुंबई बोलोगे। चलो, वर्ल्ड सुनामी डे जो है ये हम कब मनाते हैं? वर्ल्ड सुनामी डे, तो ये हम मनाते हैं भाई पांच नवंबर को। सुनामी एक जापानी वर्ड है पहली बात तो, जिसका जापान में इसको हम क्या बोलते हैं? हार्बर वेव, ठीक है, जापान में हम इसे क्या बोलते हैं? हार्बर वेव कहते हैं। हो गया भाई, चलो अगला देखो, ठीक है, हाँ, the first Australia India education and skill council, ASIC बोलते हैं, okay, A I E S C meeting was held in which IIT? तो all India first Australia India educational and skill council A I E S C की मीटिंग कहां पे हुई है? तो आईआईटी गांधीनगर यानी कि आईआईटी जो गुजरात में है, ये वहां पे की गई थी। चलो, रिसेंटली प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न, अन्न योजना, तो ये क्या है? पीएम जी के ए वाई, अरे वाइट की हो गया भाई, जी के ए वाई, ठीक है। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना हो गया, इसको पांच सालों के लिए बढ़ाया गया है भाई, ओके, पांच सालों के लिए बढ़ाया गया है। Which country has hosted the second world local production forum? किस कंट्री ने लॉन्च किया है सेकंड वर्ल्ड प्रोडक्शन फोरम? तो नीदरलैंड, ओके। नीदरलैंड का नाम क्या है भाई? पुराना नाम हॉलैंड है ना, डच लोग यहीं के थे भाई, ओके। ये चीज आप लोग यहाँ पे ध्यान देना। नेदरलैंड की राजधानी क्या है बताओ? नेदरलैंड की राजधानी, इसको ना दोबारा से खोलना पड़ेगा मुझे, ताकि इसका जो लेट कर रहा है ना ये असर, वो ठीक कर दे फिर ये, ठीक है। नीला ही करता हूं मैं अब, ओके। तो ये नीदरलैंड हो गया आपका यहाँ पे, ओके, नीदरलैंड सही उत्तर है आप लोगों का। मैं रेड कर देता हूं इसको, ठीक है। चलो अगला देखो यहाँ पे, which is the only bank authorised to encash electoral bond. बहुत इलेक्टोरल बॉन्ड से तो इतना पंगा चलता है इलेक्टोरल बॉन्ड के, ठीक है, आ, ओके। हाँ, नाउ जो हमारा नेदरलैंड है ये सेकंड लार्जेस्ट एक्सपोर्टर बन रहा है भाई अब, ठीक है, भारत का, ठीक है। अब यहाँ पे देखना भाई कौन सा बैंक है जो एनकैश करवा रहा है इलेक्टोरल बॉन्ड। इलेक्टोरल बॉन्ड का मतलब भाई चंदा देते हैं ना बहुत सारी कंपनियां जो, अ, मतलब कौन, कौन सी अपनी पार्टी को चाहे आप भी दे सकते हो, तो ये एनकैश यानी कि पैसे से कन्वर्ट कर सकते हो आप उन बॉन्ड को जो लोग देते हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा भाई, तो ये है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने बोला है, ये पंद्रह दिन में करवाना होता है ये, ठीक है। Which of the following has been conferred the iconic change maker of the year 2023 award? वैसे तो आइकॉनिक वाला मिला है अमूल को, लेकिन सिर्फ अगर change maker of the year award तो वो आरबीआई को मिला है। चेंज मेकर आएगा, ये आइकॉनिक था यहाँ पे, ठीक है। सिर्फ चेंज मेकर अगर आएगा ना तो आरबीआई कर देना, लेकिन अगर आइकॉनिक चेंज मेकर आएगा तो फिर यहाँ पे अमूल, अमूल दूध पीता है इंडिया, यूटरली बटरली, ओके, अमूल करना।
इंडियन बैटर विराट कोहली ने यहाँ पे सचिन तेंदुलकर के जो रिकॉर्ड है मोस्ट सेंचुरीज का ओडीआई में इसको तोड़ दिया है। तो यहाँ पर आया भाई 49। How many innings has Kohli achieve? तो कोहली ने ये अचीव करा है अपनी कितनी इनिंग्स में, कितने बार वो ग्राउंड में गए हैं, ठीक है। हालाँकि इसका डबल समथिंग है उसका आ, सचिन जी का। हालाँकि बहुत से लोग ये भी कह रहे हैं कि भाई आ, क्या बोलते हैं, जिस प्रकार की पहले बॉलिंग होती थी इस पर की प्रकार की अब बॉलिंग नहीं होती है, ओके। और फिर इसमें ये भी है कि भाई यहाँ पे ना बहुत सारी चीज़ें ये भी आती हैं, जस्ट वेट अ मिनट, हाँ यहाँ पे बहुत सारी चीज़ ये भी आती हैं कि भाई आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि भाई इस बार इस बार टेक्निकल सपोर्ट भी बहुत है, मेडिकल सपोर्ट बहुत है, पहले तो ये सब नहीं होता था, ओके। तो यहाँ पे आपका उत्तर क्या हो जाएगा भाई, तो आपका उत्तर हो जाएगा 277 इनिंग्स में उन्होंने ये कंप्लीट कर लिया, ठीक है। कमेंट दिखाओ, है ना, ठीक है। चलो अगला देखो, Which of the following country will host 24th Asian Archery Championship in 2025? तो 24वीं आर्चरी चैंपियनशिप क्या होता है, तीरंदाजी, ओके। तो तीरंदाजी वाला किसने कर, करना है भाई, बांग्लादेश, ओके। बांग्लादेश का पहला ऐसा सिटी, पहली सिटी जहाँ पर मेट्रो लाई जाएगी, मेट्रो चली है, दैट इज ढाका, ओके। बांग्लादेश में सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको क्या मिलेगी, बांग्लादेश और इंडिया की एक्सरसाइज बहुत बार पूछता है, जिससे आप बोलना कि सर भारत और बांग्लादेश की जो एक्सरसाइज है वो है संप्रीति और समृद्धि भी इनके साथ ही है, हालाँकि ये बहुत कम होती है समृद्धि, तो संप्रीति एंड समृद्धि। और अगर आपसे पूछा जाए कि सर यहाँ पे सुंदरबन नेशनल पार्क कहाँ पर है, तो 60% उसका भाग बांग्लादेश में ही पड़ता है, ओके। बांग्लादेश की स्थापना 1971 में होती है, ये भी आप लोग ध्यान देना, भारत की मदद से। पहले इसे पूर्वी पाकिस्तान कहा जाता था। Who is the father of Bangladesh, जैसे फादर ऑफ द नेशन कौन है हमारे, गांधी जी है ना, उसी प्रकार से बांग्लादेश के फादर ऑफ द नेशन तो वो है पिता, किसके पिता हैं, जो अभी वर्तमान की पीएम है वहाँ पे शेख हसीना, उन्हीं के पिता हैं, शेख मुजीबुर रहमान, ओके। ये हो गया यहाँ पे आपका, ओके। चलो अगला चलो, 52 India has won the women's Asian championship trophy hockey cup 2023 का, ओके। तो किस कंट्री को हमने यहाँ पे हराया था, तो यहाँ पे हमने जापान को हराया था, ओके। अब यहाँ पे देखना, ओके, ये हाँ अभी भी रिसेंटली संप्रीति हुई है, जापान जापान जो है सबसे ज्यादा भूकंप वाला, भूकंप आने वाला देश है। जापान सबसे बूढ़ा देश भी है, सबसे ज्यादा बुढ़ों की वहां पे <laughs> जो वृद्ध है उनकी वहां पे क्या है, जनसंख्या है। और दूसरी चीज, जापान की पार्लियामेंट का नाम डायट है, जापान की करेंसी का नाम येन है, ये भी आप लोग ध्यान देना। सबसे ज्यादा फास्टेस्ट ट्रेन किस देश में है, वो भी आपको जापान में ही मिलेगी। ओके, ये चीज यहाँ पे ध्यान देना। दुनिया का पहला ऐसा देश जहां पर न्यूक्लियर इमरजेंसी लगाई गई थी। अब जब वहां पे सुनामी आई थी ना, तो वहां पे एक न्यूक्लियर रिएक्टर था, पूरा का पूरा बर्बाद हो गया था। तो ये जापान ऐसा पहला कंट्री है जिसने अपनी कंट्री में न्यूक्लियर इमरजेंसी लगाई थी भाई, क्योंकि रेडियो एक्टिविटी काफी फैल गई थी। चलो अब देखो, international day for preventing the exploitation of the environment in war. तो वॉर में जो हमारे एनवायरनमेंट का एक्सप्लॉयटेशन होता है, तो हर साल उसको हमने कंजर्व करने के लिए एक दिन मनाते हैं। तो वो दिन कब होता है भाई? तो ये दिन होता है आपका 6 नवंबर को। ठीक है, हो गया विजय दिवस 16 दिसंबर। बहुत बढ़िया, विजय दिवस वही है। विजय दिवस कौन सा वाला है? वही वाला है जिस दिन हम लोग क्या करते हैं, अभी तो विजय दिवस हुआ था है ना, हाँ 16 दिसंबर को हुआ था। देखो विजय दिवस, इसी दिन को तो आजाद हुआ था, इसी ही दिन को तो आजाद हुआ था Bangladesh. NASA astronaut Thomas Kenneth Mattingly two, ये इनकी मृत्यु हो गई एटी सेवंथ में। ये कौन से लूनर मिशन का पार्ट थे? ओके, आपको पता है अपोलो इनका लूनर मिशन है। ओके, तो यहाँ पर आप देखोगे तो अपोलो इनका जो लूनर मिशन है उसके लिए कौन सा है? ओके, तो यहाँ पर है अपोलो 13 के। आपको पता होना चाहिए कि अपोलो को ले जाने वाला जो एयरक्राफ्ट है वो क्या होता है, हम उसे क्या बोलते हैं? अपोलो को ले जाने वाला, अपोलो 13 को ले जाने वाला, उसके ऊपर लग के जाता है ना वो, ठीक है, तो हम उसे क्या बोलते हैं? जो वॉयजर होता है एक तरीके से उसको ले जाने वाला, उसका नाम बताओ मुझे। कल्पना चावला की मृत्यु भी हुई थी। ओके, तो ये भी आप लोग मुझे, कोलंबिया है या नहीं है? कोलंबिया बोलते हैं उसको, ठीक है, चलो ठीक है, कोई बात नहीं। आ, Leela Omchery passed away recently at the age of 94 year. NISAR satellite भी इंडिया और नासा क्या करेंगे अगले छह महीने में आ, उसको क्या कर देंगे, हम भेज देंगे। लीला ओमचेरी पास अवे, इनकी मृत्यु हो गई भाई लीला ओमचेरी की। बताओ ये क्या थी? तो ये एक बहुत मुख्य लेखिका थी। ओके, चलो अगला आया, which IIT has develop a potential solution to address the problem of air pollution in Delhi and its neighbouring region. इन्होंने बोला है कि भाई कौन सी आईआईटी ने एक ऐसा, एक तरीके से वायु प्रदूषण को हल करने के लिए एक ऐसा समाधान विकसित किया है, क्योंकि वहां पर दिल्ली और उसके आसपास के क्षेत्रों में जब वहां पे फसल जलाते हैं ना तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती है। तो कौन सा आईआईटी ने उसके लिए एक सुझाव दिया है, ये आप लोग मुझे बता सकते हो। तो आईआईटी कानपुर ने किया है भाई। Okay, IIT Kanpur.
Which ministry has unveiled a progressive initiative women for water, water for women campaign? ये है जिसको मैं तीन स्टार दूंगा। कौन सी मिनिस्ट्री ने ये इनिशिएटिव चलाया है? कौन सी मिनिस्ट्री ने ये इनिशिएटिव चलाया है? तो यह है ministry of housing and urban affairs, हम बोलते हैं महुआ। हरदीप सिंह पुरी हैं इसके मिनिस्टर। ठीक है, चलो अगला देखो यहाँ पे अब, which country has become the 95th member of international ISC की स्थापना। पहली बात तो अगर आपसे कभी पूछा जाए स्टैटिक का, तो ये फ्रांस और इंडिया ने मिलकर ही करी थी। अब फ्रांस के उस टाइम पे जो प्रेसिडेंट थे वो फ्रांसिस होलांड थे और इंडिया के पीएम मोदी ही थे, तो इन दोनों ने मिलकर ही ये आईएससी की स्थापना करी थी। जो भी ट्रॉपिकल कंट्रीज होती हैं जो कि सेंटर में रहती हैं, अ, मतलब एक तरीके से ट्रॉपिक ऑफ, अ, ट्रॉपिक ऑफ, अ, कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच वाले देश जो होते हैं उनको यहाँ पर आप ट्रॉपिकल कंट्रीज बोल सकते हो। तो ये आप 58 वाले का आंसर क्या हो गया? तो ये चिली बना है भाई, चिली। ओके, ये साउथ अमेरिकन कंट्री है, ये भी आप लोग याद रखना। ओके, महुआ, बहुत बढ़िया भाई, महुआ, हाँ, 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 महुआ ही बोलते हैं। महुआ है, डोनियर है, मेथी है। बताओ डोनियर क्या होता है? डोनियर का फुल फॉर्म बताओ और, अ, मेथी का बताओ। ठीक है, महुआ तो मैंने आपको बता दिया, ministry of housing and urban affair. ठीक है, हाँ, इसका हेडक्वार्टर गुड़गांव में है भाई, आईएसए का हेडक्वार्टर गुड़गांव में है, गुरुग्राम था ना पहले, ठीक है, अभी तो गुरुग्राम हो गया, ठीक है, पहले गुड़गांव था। ओके ठीक है भाई, तो डिपार्टमेंट ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न, ठीक है, रीजन हो गया ना, ओके, एंड डोनियर बोलते हैं। और मैती का ministry of, ministry of electronics and information technology. ठीक है, ये पेपर में आ रखा है इसलिए बता रहा हूं मैं, विदाउट पेपर वाली कोई चीज नहीं बताता मैं कभी। ठीक है, which state government will conduct the cow census? Cow census पहली बार कौन करवाएगा भाई? उत्तर प्रदेश योगी जी की सरकार करवाएगी। ओके, इंसानों का तो पता नहीं कब होगा, इंसानों का 2021 में होना था इंसानों का सेंसस, इंसानों का नहीं हुआ है अभी तक। ओके, काउ का हो गया, जाति का सेंसस हो चुका है, सबका सेंसस हो चुका है, इंसान का नहीं हो रहा बस, क्योंकि इंसान के में <laughs> टाइम काफी लग रहा है। अभी बोला जा रहा है कि सेंसस 2024 में आएगी उसकी रिपोर्ट। ओके, नवंबर 2023 में आरबीआई ने इंपोज करी है एक मॉनेटरी पेनल्टी, यानी कि इतने रुपए का फाइन लगाया है कौन से बैंक पर? वैसे तो बहुत सारे बैंक पर लगाया, लेकिन 72 लाख का लगा दिया इन्होंने पीएनबी पे, दुनिया भारत का दूसरा सबसे बड़ा बैंक है। ओके ओके, अ, गणना बिहार जातीय, हाँ जातीय गणना, जातीय गणना एक और राज्य करने वाला था, लेकिन वो सरकार वहां पे सरकार हार गई। अब बताओ क्या वो जाति, जातीय जनगणना दोबारा होगी? बताओ। एक राज्य है जो करवाने वाला था, इंडियन बैंक नहीं था, हाँ काउ ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज की डेट में इंसान से, क्योंकि काउ के नाम पर ही तो वोट मिलेंगे ना भाई फिर। ठीक है, आ, अब आया रिसेंटली कौन सी इंश्योरेंस कंपनी ने रिसीव किया registration to undertake life insurance business in the GIFT City में पहला लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस किसको दिया गया? पहला है, पहला और आखिरी हमेशा एग्जाम में आता है, ये आएगा एग्जाम में। हाँ भाई आकाश यादव बिल्कुल सही बोल रहे हैं, राजस्थान, राजस्थान में सरकार हार गई उनकी, मोबाइल दिया उन्होंने औरतों को, अब मोबाइल दोगे तो ऐसे ही होगा ना भाई, ठीक है। सबने फिर टिकटॉक देखा वहां पे, आई थिंक टिकटॉक है या नहीं है मुझे तो पता नहीं है, रील्स को टिकटॉक बोलते हैं शायद आजकल तो, ओके होगा शायद वही रील्स वाले टिकटॉक। ओके, काउ नेपाल का नेशनल एनिमल है, ओके काउ है national animal, okay and only Hindu nation in the world that is also Nepal, okay क्योंकि भारत तो सेकुलर कंट्री है, है तो हिंदू ही, लेकिन सेकुलर कंट्री है। अब recently which insurance company receive करा इन्होंने एक life insurance business GIFT City में, और ये पहला बन गया जो गिफ्ट सिटी में, जो कि कहां पर है, गुजरात में ना गिफ्ट सिटी, ओके तो यहां पर ये किसको बना, किसको दिया गया है ये वाला, है ना। 61 वाले का आंसर क्या हो जाएगा आपका, India first life insurance, India first life insurance आपका उत्तर हो जाएगा। Who has been appointed as surveyor general of India? Bharat के सर्वेयर जनरल किसको बनाए गए हैं? Hitesh Kumar S Makwana, okay Hitesh Kumar S Makwana, ये इनको बनाया गया है भारत का सर्वेयर जनरल, सर्वे वाला काम करते हैं ना। इन नवंबर 2023 किसको एज अ सीआईसी बनाया गया? चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर का कार्यकाल अब 3 साल का हो चुका है भाई, ओके ये चीज आप लोग ध्यान देना, पहले 5 साल का था, अभी 3 साल का हो गया है सीआईसी। टोटल कितने सीआईसी होते हैं? 10 तो चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं, प्लस एक होता है चीफ, मतलब 10 इंफॉर्मेशन कमिश्नर होते हैं, एक होता है चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, ओके तो यहां पर 63 का आंसर क्या हो जाएगा भाई? हीरालाल समरिया, हीरालाल समरिया, हाँ गुआना, बिल्कुल बढ़िया, समरिया साहब, बहुत बढ़िया भाई, समरिया साहब को यहाँ पर हमारा सीआईसी बनाया गया है। Which state has bagged the prestigious Global Responsible Tourism Award? इसको मैं 3 स्टार दूंगा भाई। कौन सी कंट्री को ग्लोबल रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म अवार्ड दिया गया? किसको दिया गया? तो केरल को दिया गया भाई। केरल के बारे में मैं क्या बात करूं, लिंगानुपात में सबसे ज्यादा, पढ़ाई में सबसे ज्यादा, पहला एआई स्कूल, पहला एआई बैंक, पहला डिजिटल बैंक, पहला डिजिटल स्कूल, सब कुछ यहीं पर ही है। अच्छे काम सारे केरल में होते हैं, बुरे काम सारे कहाँ पे होते हैं आप लोग को पता है। ओके 65 देखो, इन्फेंट प्रोटेक्शन डे, इन्फेंट का मतलब होता है शिशु, जो बच्चा पैदा होता है। प्रोटेक्शन डे हम लोग कब सेलिब्रेट करते हैं? 7 नवंबर को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। महेश्वर मोहंती पास्ड अवे, इनकी मृत्यु हो गई। अब आप मुझे बताओ ये कौन सी, कौन सी राज्य विधानसभा के स्पीकर रह चुके हैं? तो नवीन पटनायक जी, जो कि सबसे बिलव्ड, मतलब सबसे ज्यादा प्यार करते हैं वहां के लोग उनको, ठीक है। कल से एग्जाम है केरला और तमिलनाडु, हाँ भाई कल एग्जाम है।
बाली भी हिंदू मेजोरिटी है, बिल्कुल बहुत बड़े। इंडोनेशिया भी है। हाँ, इंडोनेशिया सबसे ज्यादा इस्लामिक, सबसे ज्यादा इस्लामिक जनसंख्या प्रतिशत में वाला आपका इंडोनेशिया है। ओके, बाली भी है, बहुत बढ़िया भाई। आ, महारो यूपी है सर, ठीक है, महारो यूपी। ये, ये वाला तो उड़ीसा का है ना भाई। ओके, 66 वाला तो, आ, उड़ीसा होगा ना, उड़ीसा के थे ये। ओके, नवीन पटनायक जी, विच नवीन पटनायक सीएम है, उन्हीं के वो थे। Which company has become the India's largest green energy company as it reach a 8.4 gigawatt installed capacity, यानी कि भारत की सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी ग्रीन एनर्जी कंपनी कौन बन गई है? ये है मेरी तरफ से सेवन, सेवन स्टार तो नहीं बोलूंगा, थ्री स्टार क्वेश्चन, मैं थ्री से ज्यादा नहीं देता, सेवन लिखने में मुझे टाइम लगेगा, इसलिए मैं थ्री स्टार इसको दे रहा हूं भाई। वो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। अडानी, अडानी को ही मिलेगा सब, आपको पता है, एयरपोर्ट किंग है भाई अडानी भारत का, मैक्सिमम एयरपोर्ट और पोर्ट इन्हीं के अंडर में चलते हैं। ओके, ठीक है भाई। 68 देखो, union minister for finance and corporate affair Nirmala Sitharaman inaugurate किया उन्होंने जीएसटी सेवा केंद्र वापी में। कितने जीएसटी केंद्र स्थापित किए? जीएसटी भारत में लागू हुआ क्या, कब हुआ था? 1 जुलाई या 1 जून? 1 जून या फिर जुलाई, 1 जून 2017 में सबसे पहला स्टेट ने लागू किया असम। 1 जुलाई होगा आंसर, जून नहीं है, ठीक है। रिन्यू पावर नहीं था उसका, अडानी था, अडानी को तो मिलेगा ना भाई, ठीक है। तो यहां पर कितने करे हैं इन्होंने? 12 करे हैं, 12, 10 नहीं करे हैं, 12 करे हैं। ओके, चलो अगला देखो, which bank has signed MOU with institute of rural management Anand, IRMA Anand Gujarat का है ना, to promote financial inclusion and literacy in India. Bharat में लिटरेसी को बढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा लिटरेसी भारत में केरला में है, सबसे कम कहां पर है भाई? मुझे बोलते हुए थोड़ा अफसोस होता है, लेकिन मैं क्या करूं, जो तथ्य है वो तो तथ्य है, वो बिहार है। Okay, which bank has signed MOU with institute of rural management Anand, IRMA के साथ इन्होंने क्या करा है, एमओयू साइन किया है। कौन से बैंक ने, कौन से बैंक ने किया है? वो है आपका एक्सिस बैंक ने किया है। 70 देखो भाई, in November 2023 which of the following country ranked first in employee wellbeing, employee के रखरखाव, एम्प्लॉय के वेलबींग के लिए यहाँ पे जो ग्लोबल सर्वे हुआ था जो कि मैकिन्सी हेल्थ इंस्टीट्यूट ने किया था कि भाई ये कंपनी सबसे अच्छी है, तो वो सबसे ज्यादा कंपनियां जो मिली हैं वो कौन से देश में मिली हैं? तो टर्की। टर्की की कैपिटल बहुत से बच्चे इस्तांबुल समझते हैं, इस्तांबुल नहीं है, अंकारा है। ओके ओके, टर्की में भूकंप आया था, अभी जुलाई को भूकंप आया था, तो भारत ने कौन सा ऑपरेशन स्टार्ट किया था? हालांकि ये दोस्ती के लायक नहीं है, ऑपरेशन दोस्त। अब यहां पे कुछ ऑपरेशन लिख रहा हूं, अगर आप लोग को पता है तो बता देना। कावेरी, ऑपरेशन देवी शक्ति, ठीक है, operation Kaveri, Devi Shakti, operation Karuna, operation Ajay, okay, operation Ganga. चलो ये पांच ही वैसे तो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, कावेरी, देवी शक्ति, करुणा, अजय, गंगा, और कौन सा है? आई थिंक पता है किसी को कुछ और? सर मूवी दिखाओ, मूवी दिखाओ, कहां से मूवी दिखाऊं भाई? ए ओम पाठक, ऐसा नहीं करना है, स्पैम नहीं करना है, स्पैम नहीं करना है, गलत बात है ये, फिर मैं फिर ब्लॉक कर दूंगा यहां से, ठीक है। यहां पे देखो, दोबारा मत करो ओम पाठक, फिर मैं यहां से ब्लॉक करना पड़ेगा, फिर कभी नहीं कर पाओगे मैसेज, याद रखना इस चीज को, ठीक है। कावेरी, कावेरी कहाँ का है भाई? कावेरी सूडान से लोगों को निकालने के लिए, सूडान में बहुत प्रॉब्लम चल रही थी। देवी शक्ति अफगानिस्तान है, करुणा है म्यांमार के लिए, अजय है इजराइल के लिए, गंगा था किसके लिए? अफगानिस्तान से दोस्तों को निकालने, दोस्त नहीं लोगों को निकालने के लिए। ऑपरेशन दोस्त था टर्की में आए हुए भूकंप के लिए। ओके ओम पाठक, फिर मैं अभी ब्लॉक कर दूं, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, हम्म, ये जो, अ, और कौन कौन सा है इसमें, और भी ऑपरेशन थे, एक ऑपरेशन और था जो कि बहुत एग्जाम में आता है। हाँ, ऑपरेशन सनराइज पता है किसी को? ऑपरेशन सनराइज ये पता है किसी को? ऑपरेशन सनराइज, ऑपरेशन सनराइज है, अ, जो केदारनाथ में त्रासदी आई थी ना, उसके लिए ऑपरेशन सनराइज, ठीक है। ऑपरेशन सनराइज किसके लिए है? ठीक है, ब्लॉक ही करता हूं, रुक जाओ एक मिनट, हो गया आप ब्लॉक, अब करो मैसेज, ठीक है। पढ़ाई वढ़ाई करनी है नहीं, मस्तीबाजी करनी है। Who has clinched two gold medal and silver medal in archery at national games 2023? तो नेशनल गेम्स, अड़तीसवें नेशनल गेम कहाँ पे हुए थे? गोवा में हुए थे, ठीक है। और थर्टी नाइन्थवें नेशनल गेम्स कहाँ पे होंगे ये आपको पता होना चाहिए, ये होंगे यहाँ पे उत्तराखंड में। मेरा राज्य है भाई, मेरा राज्य तो क्या है, हमारा राज्य है, हम सबका राज्य है। हाँ अभी हो गया, वो सोच रहा था मैं मजाक कर रहा हूँ, अभी ब्लॉक कर दिया, आप कभी लाइफ में नहीं कर पाएगा मैसेज, ठीक है। अब हो गया आपका यहाँ पे, ठीक है, 71 का डी, तो दीपिका कुमारी, Who has won the Formula One Brazilian Grand Prix 2023? Okay, तो Formula One Brazilian Grand Prix 2023, okay, तो ये 72 का आंसर क्या है भाई? Max Verstappen, Max Verstappen, okay, wax Max Verstappen बहुत सारे जीतता है। अब मैंने ना, अब देखना, मैं जो एक ऐसे मतलब हमारा जो Telegram Channel है वहां पे मैंने current affairs कल डाले थे मोस्ट अवार्ड वाले, फिर मैंने डाले थे यहाँ पे कौन कौन से ये जो ग्रैंड प्रिक्स है वो जीते वाले और कौन कौन से जीएसटी कलेक्शन, सारा का सारा डाला था मैंने। चैनल सब्सक्राइब कर लेना, उसका लिंक भी नीचे ही है, मिल जाएगा वहां पे। The central government has launch a new wheat flour. Wheat flour का मतलब आटे की स्कीम थी भारत आटा, जिसमें सब्सिडाइज प्राइस में आपको पर केजी के हिसाब से ये आटा मिलेगा। तो ये है 27.50 पैसे, 27 रुपए, ठीक है, 50 पैसे मत समझ लेना, 27.5 पैसे, ठीक है। तो ये 27.50 पैसे में रुपए, 27 ही बोल लो यार, 28 ही बोल लो, 50 पैसे चलते कहाँ हैं, कौन किस बेवकूफ ने रखा हुआ है ये रेट लिस्ट, 50 पैसे कहाँ से लाएगा इंसान? इसको या तो 28 27 करो या तो 28 करो, 50 पैसे वैसे चलते नहीं है, सरकार लेके आई है इसमें, या तो 2 किलो लो फिर, ठीक है। तो ये तो दिमाग है सरकार का। चलो ठीक है, अगला देखो, Who has been appointed as UPI security ambassador? तो एनपीसीआई के द्वारा यूपीआई के सिक्योरिटी एम्बेसडर किसको बनाया गया है भाई? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मैं दूंगा यहां पर 3 स्टार। ये है पंकज त्रिपाठी जी, मुन्ना भैया के साथ जो पिता थे ना कालीन, यहाँ पे ले जाता हूं मैं कालीन भैया, मिर्जापुर के कालीन भैया को दिया गया है भाई। इनको पंकज त्रिपाठी के नाम से कौन ही जानता होगा, सब लोग उसे जानते होंगे, ठीक है, ओके। Which country cricketer Meg Lanning has recently announced his retirement from the international cricket से किसने यहाँ पर रिटायरमेंट दे दिया? तो ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। चलो 75 क्वेश्चन हो गए भाई, ओके। हाँ, एसबीआई के धोनी, जियो के भी धोनी है, जियो के भी धोनी बने हैं भाई अभी, जियो मेगा, मेगा मार्ट के, ओके। हाँ, बा, बाबूजी का नाम मत लो यार, बाबूजी का नाम मत लो, बाबूजी बीना जी फिर सब याद आ जाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज है, कल पेपर है, ओके, जेएसए का भी पेपर होगा, तो आप सभी को मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट है। अच्छे से एग्जाम देके आना भाई, नौकरी लगना, नौकरी बहुत जरूरी है आज के जीवन में। नौकरी नहीं होगी तो समाज आपको उस प्रकार से देखेगा जैसे आप क्या है, अनसक्सेसफुल आदमी है, है ना। समाज का ये एक तरीके से नेगेटिव चीज है कि अगर आपके पास नौकरी नहीं है तो वो विफल आदमी है। हालांकि वो व्यक्ति अगर कुछ करना चाहेगा तो यहाँ पे कितना जरूरी है वो चीजें, है ना। तो जरूर करवाऊंगा, लेकिन कल तो पेपर है यार, आज तो हो नहीं पाएगा ना, कल पेपर है, ओके। हम्म, कल लाऊंगा या परसों लाऊंगा, ठीक है।
तो समाज में अगर आपको समाज के साथ चलना है तो एक नौकरी बहुत ज़रूरी है, एक आमदनी बहुत ज़रूरी है। तो कोशिश करो कि जल्दी लग जाओ, ओके। और लग जाती है तो अपना आगे भविष्य देखो, कल एग्ज़ाम है। अरे कोई सेफ स्कोर नहीं है ज़िंदगी में, सेफ स्कोर कुछ नहीं है यार, सब सब ऐसी है, कुछ सेफ स्कोर नहीं होता। हाँ ठीक है, जितना बेस्ट कर पाओ वो सब बेस्ट स्कोर है, ना ही कट ऑफ ना स्कोर, कोई बात नहीं, सब अच्छा हो जाएगा अगर आप तैयारी करते हो तो। मेरी तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट है और थैंक यू है, नमस्ते है, जय हिंद है। ओके, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और पढ़ाई करो भाई, मस्तीबाजी मत करना बस, ठीक है। बाय बाय, जय हिंद।